और इस वक्त हरक सिंह रावत हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे, कई तरह के सवाल उनसे होंगे। सबसे पहले तो हरक सिंह रावत जी, आपका बहुत स्वागत है News18 India पर।
हाँ, नमस, नमस, नमस्कार जी।
बर्खास्तगी आपकी की गई है, आप क्या वजह मानते हैं इसके पीछे?
मैं सोचता हूँ कि विनाशकालीन विपरीत विधि, क्योंकि मैं कल जब वो उमेश काऊ जो रायपुर से विधायक हैं, उन्होंने कहा कि भाई प्रहलाद जोशी जी ने आपको दिल्ली बुलाया है, तो हम लोग दिल्ली के लिए चले थे, पाँच बजे के आसपास दिल्ली से चले, दिल्ली के लिए चले देहरादून से। तो आ, आ, सोशल मीडिया में हम देख रहे थे रास्ते भर की न्यूज़ चल रही कि हम कांग्रेस में सम्मिलित हो सकते हैं, ये हो सकता है। और मैं जब दिल्ली नौ साढ़े नौ बजे के आसपास दिल्ली अपने घर ग्रीन पार्क पहुंचा, तो मेरे घर पे थोड़ा सा बिजली की कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, तो हम उसको ठीक करने लगे। इस बीच सोशल मीडिया और मीडिया में न्यूज आई कि मुझे बर्खास्त कर दिया गया। तो जबकि बल्कि अनिल बलूनी जी से जो पार्टी के प्रवक्ता उनसे बातचीत हुई, तो मैंने कहा भाई इसमें मैं थका हूँ और सुबह मैं आपको मिलने आऊँगा, फिर बातचीत करेंगे। तो अचानक ये जो घटनाक्रम एकदम तेज़ी के साथ हुआ। मैं सोचता हूँ कि जो ईश्वर करता है, जो केदार बाबा बद्रीनाथ का जो आशीर्वाद होता है, वो शायद कोई अच्छे के लिए होता है। तो शायद आ, मुझे नहीं मालूम कि भारतीय जनता पार्टी ने इतने बड़ा राष्ट्र नेतृत्व केवल सोशल मीडिया पे फर्जी समाचारों के बलबूते पर आ, इस तरह का कैसा डिसीजन लिया है, मैं खुद नहीं समझ पा रहा हूँ, क्योंकि मेरी कांग्रेस में किसी से कोई बात भी नहीं हुई थी।
जी।
वहाँ गणेश गोदियाल जो प्रदेश अध्यक्ष है, दो दो दिन पहले उनका फ़ोन जरूर मुझे आया था, प्रीतम सिंह जी का आया था। वो लोग सामान्य रूप से, क्योंकि साथ के लोग हैं, छोटा प्रदेश है हमारा, तो सामान्य रूप से बातचीत करते रहते कि राव जी आप हमारे साथ आ जाओ। तो मैंने उनसे कहा भी जैसे टालने के लिए आदमी करता है कि नहीं ठीक है देखेंगे बात करेंगे, लेकिन कोई कल तो बिल्कुल भी आ, मैं तो प्रहलाद जो हमारे उमेश काऊ जी ने कहा तीन फ़ोन प्रहलाद जोशी का आए हैं और आपको बुलाया है, और मैं सिर्फ इसलिए आया था। अनिल बलूनी जी से बात हुई, अनिल बलूनी जी ने कहा मीडिया में ये चल रहा है कि मैं कल बारह बजे सम्मिलित। मैंने कहा भाई साहब मेरी किससे कोई बात ही नहीं हुई। मैंने कहा मतलब मुझे समझ में नहीं आया कि आ,
जी, लेकिन हरक सिंह रावत जी, यहाँ पर BJP का यह आरोप है कि पार्टी के कई सिद्धांत थे, उनका आप पालन नहीं कर रहे थे, साथ साथ आपने अपनी बहू के लिए टिकट मांगा था।
वह देखिए देखिए ये बिल्कुल अब क्या अपना अपना चेहरा छिपाने के लिए कई बार क्या होता है कि जब कोई बड़ी गलती हो जाती किसी से तो वो कोई अपनी गलती स्वीकार करने लिए तैयार नहीं होता। मुझे बड़ा दुख है इस बात का कि भारतीय जनता पार्टी का इतना बड़ा नेतृत्व और वो इस तरह की प्रहलाद जोशी से दो दिन पहले मेरी देहरादून में जब तीन दिन पहले मुलाकात हुई थी, उन्होंने बुलाया था, तो मैंने कहा भाई आ, मैं अभी लेस्टरोन गया था और आ, जिस तरह अनुकृति गुसाई जी ने, वो जो हमारी बहू है, उनके जितने पाँच सात हज़ार महिलाएं आई थी, एक उत्साह है उनको लेकर। मैंने कहा इसलिए नहीं कि वो सामाजिक काम कर रहे हैं उस क्षेत्र में, तो मैंने कहा इसलिए नहीं कि वो मेरी बहू है और इसलिए उसको चुनाव लड़ाया, आप सर्वे करा लीजिएगा, अगर वो जीत सकती है तो उसको आप मौका दे दो। मैंने कहा मैं बहुत उत्तराखंड की राजनीति में काम करने के लिए तैयार नहीं हूँ, मुझे पार्टी में कोई काम दे दो और मैं पार्टी के लिए काम करूँगा।
जी।
ये बात हुई थी। उन्होंने कहा ठीक है, आज आपने मुझसे ये बात कही है, मैं पार्टी के हाईकमान से या राष्ट्र अध्यक्ष जी से, माननीय अमित शाह जी से ये बात करूंगा और उसके बाद बताऊंगा। तो उसके बाद मैं कल इस उम्मीद में कि शायद प्रहलाद जोशी जी, मैंने तो क्या सिद्धांत है पार्टी के, मैं सोचता हूँ पिछली बार मुन्ना चौहान जी को और उनकी पत्नी को दो टिकट दिए, यशपाल आर्य जी उनकी पत्नी को दो टिकट दिए। मैं हमेशा एक बार, मैं परिवारवाद के बिल्कुल खिलाफ हूँ, लेकिन अगर किसी किसी परिवार के
जी, लेकिन जी परिवारवाद के आप खिलाफ हैं आपने कहा, लेकिन साथ साथ जी हरक सिंह रावत जी, आप पर यह भी BJP आरोप लगा रही है कि आप कांग्रेस के कई नेताओं के संपर्क में भी थे।
नहीं, मैं देख, मैं बिल्कुल नहीं संपर्क में था, मैं बिल्कुल, ये उनका झूठा आरोप है। मैं मैंने कहा नहीं कि प्रीतम सिंह जी जो लीडर ऑपोजिशन है, जो हमारे कांग्रेस के प्रदेश के अध्यक्ष हैं गोदियाल जी, मेरे छोटे भाई हैं, मेरे संबंध हैं। जब मैं कांग्रेस में था तब भी मैं भाजपा के सभी लोगों से मेरे स, मेरे राजनीति अपनी जगह है, लेकिन संबंध अपनी जगह है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कोई, मैं कल भी जब दिल्ली घर पे पहुंचा हूं, मेरे घर से फोन आया देहरादून से, तो उन्होंने कहा नहीं भाई आप कोई बड़ा निर्णय मत कर देना। मैंने कहा, वो भी सोशल मीडिया पे देखने के बाद उन्होंने कहा, मैंने कहा नहीं मैं ऐसा कोई निर्णय कर ही नहीं रहा हूँ मुझे, लेकिन मुझे अच्छा लगा, आज मैं बड़ा खुश हूँ कि आ, मुझे पाँच साल काम नहीं करने दिया गया पार्टी में, लेकिन मैं इसके बावजूद भी कड़वे घूट पी के पार्टी में रहा कि आ, मैंने भाजपा में आया हूँ, एक बड़ी लड़ाई लड़के भाजपा में आया हूँ।
जी।
और मैं नहीं चाहता था कि मैंने, जब मैं भाजपा में सम्मिलित हुआ था देहरादून भाजपा कार्यालय में, तो मैंने कहा था मुझे ज़िंदगी में कुछ मिले ना मिले, लेकिन मैं भाजपा के साथ रहूँगा। लेकिन आज मुझे बड़ा सुकून जैसा मिल रहा है कि मुझे काम नहीं करने दिया पाँच साल, लाल ढांक चिलखा सड़क को पे सहयोग नहीं किया।
जी।
आपका जो है मैं पाखरो जो टाइगर सफारी बनाने के लिए काम कर रहा था, उस पर जानबूझ के व्यवधान डाले गए।
आप आरोप लगा रहे हैं कि काम नहीं करने दिया गया, किसने आखिर काम नहीं करने दिया, क्या रुकावटें आ रही थी?
बहुत सारे मेडिकल कॉलेज की देखिए, वहाँ की जो सरकार थी, मुझे देखिए, मैं कोई आज भाजपा ने मुझे निकाला, मैं कोई गलत बात नहीं करूँगा, न मैं कभी गलत बात करने का आदी हूँ। अमित शाह जी ने और माननीय नड्डा जी ने मुझे हमेशा, पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व ने, प्रधानमंत्री मोदी जी ने हमेशा मुझे बहुत सम्मान दिया है। और वही कारण था कि मैं इतना सब कुछ कड़वे घूंट पीने के बाद भी आ, मैंने कोई बड़ा निर्णय कभी नहीं लिया। और
जी।
इसलिए कि वहाँ के जो लोकल लीडरशिप थी, धामी के बारे में मैं कुछ नहीं कहूँगा,
हरक सिंह रावत जी, एक और आपने कहा कि मुझे बहुत सम्मान दिया गया, साथ साथ आप ये भी कह रहे हैं कि पांच साल मुझे काम नहीं करने दिया गया, ठीक है, लेकिन अब 2022 विधानसभा चुनाव भी है उत्तराखंड में, आप अपना भविष्य किस तरीके से देख रहे हैं, क्या रणनीति आपकी अब होगी, क्या योजना आपकी अब होगी?
लेकिन मैं वो जो वहाँ के वहाँ की वहाँ की वहाँ देखिए, मेरा कोई मेरा कोई भविष्य नहीं है। मैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैं नौ नौ बार मंत्री रह चुका हूँ, छः बार विधायक रह चुका हूँ।
जी।
मैंने बहुत उत्तर प्रदेश से लेकर उत्तराखंड में बहुत उतार चढ़ाव देखे। बस ये है कि मेरे जीवन में एक वह है कि उत्तराखंड छोटा राज्य है, ये कैसे तरक्की करे, कैसे नौजवान के हाथ को काम मिले, कैसे स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर हों, कैसे हाइड्रो प्रोजेक्ट के क्षेत्र में प्रदेश जो है ऊंचाई को छुए। मैं सोचता हूँ कि जो राजस्थान रेत के टीले बेच सकता है, वो टूरिज्म को डेवलप कर सकता है। हम पे सब कुछ ईश्वर ने दिया है, हम पे नदियां हैं, हम पे पहाड़ हैं, कॉर्बेट नेशनल पार्क है, राजा नेशनल पार्क है, लेकिन इसके बावजूद भी आज उत्तराखंड में बेरोजगारी, उत्तराखंड में जिस तरह की समस्या है, उससे कैसे उत्तराखंड को आगे बढ़ाया जाए। और मुझे पूरा भरोसा है कि मैंने केदार बाबा की सेवा की है। जब 2013 में आपदा आई थी तो उसके सबसे पहले मैं वहाँ पहुँचा था और मुझे दिल से मैंने वहाँ उस केदार बाबा की सेवा की है। तो मुझे पूरा भरोसा है केदार बाबा का आशीर्वाद मिलेगा। जो हमारा रास्ता है उत्तराखंड के, मैं देखिए राजनीतिक दल कोई भी हो सकता है, मकसद हम सब का एक है कि कैसे ये उत्तराखंड, मेरी जितनी ज़िंदगी की सांसें हैं, मैं उत्तराखंड के लोगों के लिए, उत्तराखंड के तरक्की के लिए, उत्तराखंड के नौजवानों को के चेहरे पे खुशी लाने के लिए मैं काम करना चाह।
जी।
मेरा व्यक्तिगत कोई स्वार्थ अब नहीं रह गया, क्योंकि मैं बहुत ईश्वर ने उत्तराखंड की जनता में एक सिपाही का बेटा हूँ, मुझे उत्तराखंड की जनता ने बहुत दिया है। मैं 10-10 दिन में लोगों ने मुझ पर भरोसा किया, कोटद्वार के लोगों ने भरोसा किया, रुद्रप्रयाग के लोगों ने, लेस्टरडॉन के लोगों ने, पौड़ी के लोगों ने। और ये उत्तराखंड का नौजवान मेरी ताकत है, उत्तराखंड की माता बहनें मेरा, उनका आशीर्वाद मेरी ताकत है।
जी।
और उस ताकत का प्रयोग, उनके आशीर्वाद और बद्री केदार के आशीर्वाद का प्रयोग मैं उत्तराखंड के भलाई के लिए जब तक मेरी सांसें हैं मैं उसके उसके लिए करना चाहता हूँ। देखिए, मैं सोचता हूँ कि प्रदेश की सरकार में जो लीडरशिप थी इन चार साढ़े चार साल में, धामी ने जरूर मुझे सहयोग किया है, लेकिन उनको समय बहुत कम मिला। लेकिन उससे पहले जिस तरह मैं अच्छा काम कर रहा हूँ, ज़बरदस्ती उसमें व्यवधान डालने की कोशिश की जाती रही। लेकिन सिर्फ मैं इसलिए कि मैं कांग्रेस छोड़ के भाजपा में नहीं आया होता तो शायद मैं, क्योंकि मैं इतना दम, इतना घुटन जैसा माहौल था, मैं नहीं रह सकता था। लेकिन मेरे सामने धर्म संकट ये था कि हम कांग्रेस छोड़ के भाजपा में आए थे, फिर लोग हम पे आरोप लगाते कि आपने अच्छा है भाजपा ने मुझे खुद ही निकाल दिया। और मेरा बहुत बड़ा, आज मैं बहुत रिलैक्स हूँ, मैं आराम से सोया हूँ और बस।
जी, यानी अच्छा, आपने कहा कि अच्छा है भाजपा ने आपको खुद ही निकाल दिया, लेकिन सवाल ये भी है यहाँ पर हरक सिंह रावत जी कि आखिर क्या आप आगे की रणनीति आपकी क्या है, पहले तो ये बताइए। कांग्रेस में शामिल होने की बहुत सारी अटकलें आपकी हैं।
देखिए, अब तक बिल्कुल, जब अब तक की अटकलें बिल्कुल जैसे मैं कहूँ ना, बाघ आया बाघ आया और आदमी डर की वजह से कूद जाता है, ऐसे ही हुआ। पता नहीं भाजपा को मैं, मैं खुद नहीं समझ पा रहा हूँ कि कैसे इनको, इनके दिमाग में, हो सकता है मेरे मोबाइल टेप कर रहा हूँ, मैं हँसी मजाक कर रहा हूँ मैं कि भाई मैंने तो कल भी जो सच है वो कहा पार्टी से कि मैंने कहा भाई भाजपा की सरकार नहीं आ रही प्रदेश में, लेकिन केवल इसलिए मैं नहीं भाजपा छोड़ूँगा कि भाजपा सरकार नहीं आ रही तो मैं भाजपा छोड़ दूँगा, लेकिन क्योंकि लोगों का रुझान, युवाओं का रुझान, कर्मचारियों का रुझान भाजपा के पक्ष में नहीं है उत्तराखंड में। ये मैं कड़वी सच्चाई पिछले छः महीने से मैं अपनी पार्टी के नेतृत्व के सामने नड्डा जी से मैंने बातचीत की, माना अमित शाह जी से बात की, सबसे मैंने कही, लेकिन मैं इसलिए छोड़ने वाला नहीं था पार्टी की सरकार नहीं आ रही। अरे अच्छ, अगर अच्छे दिनों में हम साथ हैं तो क्या बुरे दिनों में नहीं साथ रहेंगे? लेकिन मुझे नहीं समझ में आ रहा कि बिना मुझसे बातचीत किए हुए, अरे आप मुझसे बातचीत करते, वो तो अच्छा हुआ कि मेरे घर में बिजली नहीं गई होती, बिजली ठीक नहीं, खराब नहीं हुई होती, तो मैं तो अमित शाह जी को फोन टाइम लेने के लिए फोन मिला रहा था, लेकिन तब तक समाचार आ गया कि मुझे निष्कासित कर दिया। तो मैं सोचता हूँ कि शायद केदार बाबा ईश्वर शायद मेरे हाथों कुछ और चाहता था और कोई अच्छा होना होगा। कई बार बुराई में अच्छा ही ढूंढनी चाहिए, और आज आज जो मेरे साथ बुरा किया बिना किसी गलती के, मैं सोचता हूँ इसमें कोई ना कोई बहुत अच्छा ही लिखी है।
जी
उत्तराखंड को एक अच्छा रास्ता मिलना है, उत्तराखंड एक अच्छी तरीके पे जाना है।
जी हरक सिंह रावत जी, यहाँ पर एक बहुत बड़ी बात आपने कही, आपने कहा कि BJP की सरकार नहीं आ रही है, रुझान इसी तरीके के हैं, यानी कि क्या इशारा समझा जाए कि आप कांग्रेस में ही शामिल होंगे और अगर सरकार BJP की नहीं आ रही है तो किसकी सरकार आ रही है?
ईश्वर, ईश्वर हमारे, हम देखिए हम कौन होते हैं।
साथ साथ जी जी
आप मैं देखिए बिल्कुल देखिए उत्तराखंड में इस समय कोई सच माने ना माने, मैं पिछले एक साल से इस बात को कह रहा हूं, एक एक सीट पर आप एनालिसिस कर लो। मैंने अमित शाह जी से, नड्डा जी से, सारे पला जो सबसे कहा है, कुछ भी कर लें, उत्तराखंड में कांग्रेस की सरकार आ रही है, पूर्ण बहुमत से कांग्रेस सरकार आ रही है। लोगों का रुझान इस समय, लोग महंगाई से लोग बहुत सारी परेशानियां हैं। हमने पाँच साल में मैं पिछले पिछले कई सरकारों मंत्री रहा हूँ, लेकिन सबसे मैंने कहा भी कुछ दिन पहले निर्णय मैंने कहा भी था, मैं अपने कार्यकाल से अगर सबसे जितने मैंने मंत्री के रूप में, विधायक के रूप में मेरे कार्यकाल रहे, सबसे निराशाजनक कार्यकाल मेरा इस समय का था। लेकिन मैं कहा ना कि मैं भाजपा में शुरू से होता तो मैं छोड़ चुका होता भाजपा को, लेकिन क्योंकि मैं कांग्रेस छोड़ के भाजपा में आया था तो मैं चाहता था कि नहीं अब चाहे ज़िंदगी में सब कुछ नहीं मिलता है और कई बार प्रतिकूल परिस्थितियों में भी मन को मार मारना पड़ता है और मैं मन को मार रहा था।
जी।
लेकिन अच्छा है, मेरे मैं भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व का बहुत धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने बहुत बड़ा बोझ खुद अपने सिर लेकर मेरे बोझ को कम किया है। और मुझे खुशी है कि उन्होंने जो निर्णय लिया है वो, वो उनका ये निर्णय प्रदेश के हित में होगा, उनका ये निर्णय उत्तराखंड के हित में होगा, नौजवानों के हित में होगा।
जी। और हरक सिंह रावत जी, एक अंतिम सवाल आपसे ये भी करना चाहूंगी कि कल BJP की जो बैठक हुई थी उसमें आप शामिल नहीं हुए थे, इसकी वजह?
और मेरा जो दुविधा थी, देखिए मैं मैं कोटद्वार से दिल्ली आया था और मुझको बिल्कुल सूचना नहीं थी। मेरी प्रहलाद जोशी से बात हुई, कहने भाई तो आप नहीं आ रहे, मैं कोर बैठक है। मैंने कहा मुझे किसी से सूचना नहीं दी। कहने आपके ओएसडी ने ओके लिखा है। मैंने कहा मुझे तो अभी आधा घंटा पहले पता, और मैं सीधे दिल्ली से जो है सीधे देहरादून चला गया। मैं पाँच बजे देहरादून पहुंचा, तब तक बैठक खत्म हो गई थी। मैं BJP का ले गया, तब तक बैठक समाप्त हो गई थी। और फिर कल मुझे प्रहलाद जोशी ने दिल्ली बुलाया तो मैं फिर दिल्ली आ गया। लेकिन अब इस इस एक चीज मैं मैं आपको बताऊं, इस पार्टी में मीटिंग में सम्मिलित नहीं होना, मैंने कहा भी मीडिया से, किसी ने भी मुझसे कहा, मैंने प्रहलाद जोशी से भी कहा, उन्होंने कहा नहीं आपको दिल्ली या देहरादून तुरंत आ जाओ आप, नहीं तो मीडिया गलत समाचार चला देगा कि आप क्यों बैठक में नहीं आए। तो कभी कभी मैं सोचता हूँ, लेकिन जो होनी होती है ना उसको कोई रोक नहीं सकता है, वो आपके हमारे हाथ में नहीं है। शायद मेरे हाथों ईश्वर आ, कुछ अच्छा कराना चाहता है, और मैं तो हमेशा जो भी परिस्थितियां आती हैं उन परिस्थितियों में अच्छा ही ढूंढने की कोशिश करता हूं।
जी।
और मुझे लगता है कि मेरे हाथों में कुछ मैं माध्यम बनना चाहता हूं उत्तराखंड के कल्याण के लिए, उत्तराखंड के अच्छाई के लिए, शायद ईश्वर मेरे माध्यम से कुछ कराना चाहता है।
जी harak singh rawat जी, आपने कहा आप दिल्ली गए थे, तो दिल्ली में क्या बातचीत आपकी हुई? प्रहलाद जोशी के साथ भी आपने कहा कि उनके साथ भी बातचीत हो रही थी, किस तरीके की बातचीत हुई? और अचानक जी।
नहीं, मैं कल, क्योंकि हम नहीं कल लेट, मैं कल बहुत लेट हो गया क्योंकि जाम था, लेट हो गया। और मैं जब बहुत थक जैसा गया था तो मैंने अनिल बलूनी जी का फ़ोन आया तो मैंने उनसे कहा भाई साहब मैं इस समय बहुत थक गया हूँ और मैं सुबह मिलता हूँ आपसे। उसके बाद मैंने सोचा था कि अब पलाजो से आज मिलूंगा, अमित शाह जी से मिलूंगा, आ, लेकिन फिर तब तक तो समाचार चल गया, क्यों क्योंकि सोशल मीडिया के इस समाचार पर मैं सोचता हूँ कि कई बार आजकल क्योंकि सोशल मीडिया में कोई किसी का बस तो है नहीं, कोई कुछ भी डाल देता है कि दिल्ली रवाना हुए। एक दिन प्रीतम सिंह जी वो किसी अपनी पत्नी के साथ फ्लैट में थे, मैं काऊ भी दिल्ली अमित शाह उनसे नड्डा जी से मिलने के लिए दिल्ली आ रहे थे, तो समाचार अब चल दिया कि अब इतने उससे समाचार मुझे नहीं समझ में आ रहा है, दिल्ली भारत सरकार आप चला रहे हो, इतना सब कुछ तंत्र आपके पास है और ऐसे कैसे हो सकता है कि आप हवा की चीजों को जो है इतने इतने गंभीरता से ले फिर मुझ पर आरोप लगा रहा हो साहब मैंने दो, दो टिकट मांगे थे। मैंने उनके सामने प्रस्ताव रखा था कि भाई मैं नहीं चुनाव लड़ना चाहता हूं, मेरे पार्टी में प्रयोग कर लो, अब मैं पार्टी के लिए काम करूंगा और अगर अनु अनुकृति चुनाव जीत सकती है तो उसको टिकट दे दो, नहीं जीत सकती तो आप जो भी पार्टी का आदेश होगा।
जी।
अब वो जबरदस्ती के हिसाब में उनके लिए टिकट मांग रहा था, क्योंकि अपना चेहरा छिपाने के लिए, अपने गलत निर्णय को सही साबित ठहराने के लिए आप ये कहोगे विकास की बात पे हमने उनको मनाया, क्या मनाया आपने विकास की बात को? आपने मैंने सेंट्रल स्कूल कम से कम जावड़ेकर जी से लेकर कोटद्वार में सेंट्रल स्कूल के लिए जावड़ेकर जी से लेकर मुख्यमंत्री से दस पत्र लिखवाए, धर्मेंद्र प्रधान जी से दस बार मिला, अमित शाह जी से कहा, नड्डा जी से कहा, पलाजो से कहा, आपने सेंट्रल स्कूल कोटद्वार में नहीं दिया। सारे ही मैंने मेहनत करके जो है फाइल जो है धर्मेंद्र प्रधान जी के यहाँ पड़ी हुई है। मेडिकल कॉलेज पांच साल में आपने न्यू तक नहीं रखनी दी मुझे, लड़ झगड़ के जब मैं इस्तीफे की धमकी तब आपने एक जियो जारी करा पच्चीस करोड़ का। आप क्या मतलब आप कह रहे हो हम विकास के मुद्दे पे साथ दिया, आपने क्या साथ दिया विकास के मुद्दे पे? आप साथ देते तो आज मैंने दून मेडिकल कॉलेज पिछली कांग्रेस सरकार में दून मेडिकल कॉलेज बनाया, कोरोना महामारी में दून मेडिकल कॉलेज ने सबसे अधिक इलाज किया उत्तराखंड के लोगों का, सबसे अधिक टेस्टिंग हुई। अगर आज कोटद्वार मेडिकल कॉलेज बनकर तैयार हो जाता तो किसी महामारी से जो है पूरे पौड़ी जिले को और पूरे बिजनौर जिले को उसका फायदा होता।
जी। जी।
कोई मैं अपने लिए बनाना चाहता हूं क्या इस काम को?
ठीक है, हरक सिंह रावत जी, आपने कहा कि पांच साल आपको जी जी बोलिए बोलिए, आप अपनी बात रखिए।
देखिए कुछ हाँ, मेरी मेरे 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 एक आदत, मेरे एक आदत, मेरे एक आदत, मेरी एक आदत जरूर है कि अगर मैंने 2017 में उत्तराखंड कोटद्वार की जनता से गडकरी जी आए थे मेरे चुनाव प्रचार में, वायदे क्या था, हमारी सरकार आएगी, हम मेडिकल कॉलेज बनाएंगे, हम जिला बनाएंगे, हम इसके लिए काम करेंगे। मैं ईमानदारी के साथ लगा था, मैंने इतना मतलब मैं थक गया था पत्र लिख के कि मेडिकल कॉलेज के लिए मैंने क्या कोशिश नहीं की।
मैंने ई एस I में संतोष गंगवार जी जब मंत्री थे सर, मैंने सोचा कि ये नहीं बना रहे तो ई एस I से मेडिकल कॉलेज बना लूँ। मैंने वो भूमि ट्रांसफर करा ली। मैं श्रम विभाग से पचास करोड़ दे दिया, जिसमें मुझ पर आरोप लगा मैंने जैसे वो पैसे मैंने खा दिए हूँ।
जी।
मतलब क्या आप, मतलब मैं ये समझ में नहीं आ रहा कि क्यों इतना सब कुछ व्यवधान डाल रहे हो।
हरक सिंह रावत जी, बहुत सारे विषय आपने गिनाए, नाराजगी ऐसा लग रहा है आपकी बातों से कि काफी लंबे वक्त से आपको थी। आपने कहा पांच साल आपको काम नहीं करने दिया गया और जो छह साल की बर्खास्तगी अब आपकी की गई है पार्टी से, इसको लेकर अब कोई बात आपने आला कमान तक बातचीत करने की कोशिश की इस विषय पर?
मैं देखिए, अब अब मैं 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 आपको मैं अब कोई बात नहीं करूंगा, क्योंकि इन्होंने ये निर्णय लेने से पहले एक बार मुझसे पूछ लिया होता तो मैं नहीं समझता हूं कि ये नौबत आती। बिना पूछे, बिना कोई बात किए हुए इतना मैं, मैं सोचता हूं कि जो लोग देश चला रहे हैं, कैसे देश चला रहे होंगे कि बिना इनके पास इतना सूचना तंत्र है, इनके पास इंटेलिजेंस है, सब कुछ है, सीबीआई है, आईबी है, इतनी सारी एजेंसियां हैं, और इसके बावजूद इतना केवल एक सोशल मीडिया के फर्जी खबरों के आधार पर आप इतना बड़ा निर्णय कैसे ले सकते हो?
जी।
अरे एक बार बात तो करनी चाहिए आप। लेकिन अब मुझे नहीं लगता कि देखिए, मैंने कहा ना कि ईश्वर शायद इनको बुद्धि विनाशकारी विपरीत बुद्धि, इनको शायद जब किसी के दिन आने लगते हैं तो उससे ऐसी गलतियां होती हैं। मैं तो मिलिट्री साइंस का विद्यार्थी रहा हूं, मैं विश्वविद्यालय में 25 साल सैन्य विज्ञान के को पढ़ा है और मैंने देखा कि जब किसी राजा के या किसी किसी को हारना होता है, किसी के कोई पराजय लिखी होती है, उसको नुकसान होना होता है, तो उसको वही बुद्धि देता है आदमी।
जी।
और मुझे लगता है कि मैं इसको मैं मैं उत्तराखंड के हित में देख रहा हूं उनके इस निर्णय को। उनसे ये गलती शायद इसलिए हुई कि उत्तराखंड में कोई बहुत अच्छा होने वाला है, उत्तराखंड का भला होने वाला है उत्तराखंड, इसलिए शायद इनसे ये गलती हुई मैं सोचता हूँ।
जी। हरक जी।
ये भले आज अपना कुछ भी कह रहे हैं, लेकिन 10 तारीख मार्च को, 10 मार्च को उस दिन रिजल्ट खुलेगा, आज इनको एहसास नहीं होगा कि इनसे इन्होंने बड़ी गलती हुई है। 10 मार्च को इनको एहसास होगा जिस दिन रिजल्ट खुलेगा उत्तराखंड का। मैं उत्तराखंड के लोगों को, उत्तराखंड की माता बहनों को इतने अच्छी तरह से जानता हूं कि वो ठीक है कि वो भाजपा को साथ खड़े रहे, पांचों सीटें एक तरफा जितवाई उन्होंने, हमको सत्तावन विधायक दिए, लेकिन इसका मतलब ये थोड़े कि इतना घमंड आ जाए आपके अंदर कि आप उत्तराखंड के लोगों को ना समझो, लोग उत्तराखंड के लोगों को भेड़ बकरियों की तरह आप आ, समझो।
जी।
अरे भेड़ बकरी की भी कीमत होती है, उसको लिए भी, उसको भी, उसके भी आदमी दिल से सेवा करता है। जिन लोगों ने आपको इतना जब बड़ा जन समर्थन दिया, कहते हैं हमने ऑल वेदर रोड बना दी, भाई दो दो बार आपको सांसद भी तो दे दिए। अगर आपने ऑल वेदर बनाई, रेलवे लाइन बना रहे हो, तो आपको, आपको जो है दो दो बार जनता ने जो है, लेकिन प्रदेश में भी सरकार दी तो प्रदेश की सरकार का भी तो कुछ उत्तरदायित्व है।
जी।
आपको लेकिन पता नहीं मैं मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि ये ऑल वेदर रोड पे दो चुनाव आप जीत गए, वन रैंक वन पेंशन पे आप दो चुनाव आप जीत गए पार्लियामेंट का, तो अब क्या चाहिए? लेकिन प्रदेश में सरकार लाने के लिए प्रदेश में काम करना पड़ेगा, प्रदेश में लोगों के आप मुझे बता दो, एक आप कह रहे हैं हमने बाईस हजार विज्ञप्ति निकाली कमीशन से, अरे अब निकाली आपने, पांच साल निकाल दिया आपने, आपने 2017 में विज्ञप्ति निकाली होती अब तक नियुक्तियां हो गई होती। मैंने आयुर्वेद में जरूर कुछ फार्मासिस्ट की नियुक्तियां करी जो ईयर वाइज थे, 400-500 लोगों को रोजगार दिया।
जी।
मैं पिछली सरकार में बाईस हजार मैंने उपनल से नौकरी लगाई, मैंने उपनल वालों की लड़ाई लड़ी, डेली वेजेस वालों की लड़ाई लड़ी कैबिनेट में, मैंने पुलिस वालों की ग्रेड पे की लड़ाई लड़ी, लेकिन ये करने के लिए तैयार नहीं।
जी।
ये तो ऐसे लगता है जैसे कि वो आईएएस अफसर कुछ कुछ अफसरों के अफसरों के कहने से।
यानी लंबी नाराजगी है आपकी। जी हरक सिंह रावत जी, ठीक है, आपने अपनी नाराजगी गिनाई, तमाम चीजें आपने गिनाई, लेकिन साथ साथ आज क्या किसी से आपकी मुलाकात फिक्स्ड है?
जी
कांग्रेस में आपका जाना क्या तय समझा जाए?
नहीं, मैं अभी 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 मेरे मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई है, लेकिन अब क्योंकि आ, मैंने कहा नहीं कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार आ रही है, इसको कोई दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती है। ये आ, जिसके भक्त केदार बाबा के भक्त हैं मौन मोदी जी, तो मैं भी उससे कम भक्त नहीं हूँ।
जी।
मैंने भी आ, मोदी जी बाद में केदारनाथ गए हैं, मैं केदारनाथ की वो सेवा की है, पूरा केदार घाटी जानता है मैंने केदारनाथ की कितनी सेवा की है और दिल से की है। मैं कोई काम दिखावे के लिए नहीं करता हूँ, हर चीज वोट की राजनीति के लिए नहीं करता हूँ, इसलिए उस केदार बाबा का आशीर्वाद है और मैं शायद माध्यम बन रहा हूँ। केदार बाबा मुझसे, बद्रीनाथ मुझसे, ईश्वर मुझसे मुझको माध्यम बनाना चाहता है और इसलिए अच्छा होगा। और कांग्रेस की सरकार प्रदेश में आ रही है और ये सुनिश्चित है, दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है।
जी।
आप सबका, मीडिया का भी मैं बहुत धन्यवाद दे रहा हूँ कि पाँच साल तक ठीक है, जो भी प्रश्न रही हो आप लोगों ने बहुत भाजपा के पक्ष में दिखाया हो, लेकिन अब क्योंकि चुनाव का समय है, केंद्र से भले ही अब भी केंद्र में भाजपा सरकार है, आपके लोगों की मजबूरी होती है, मैं सब समझता हूँ, मैं तीस चालीस साल से राजनीति कर रहा हूँ, लेकिन मैं मेरा मीडिया से भी ये निवेदन है कि उत्तराखंड की सच्चाई, उत्तराखंड के उसको भी जरूर आप दिखाएं।
ऐसी किसी भी तरीके की कोई मजबूरी नहीं होती हरक सिंह रावत जी, इसलिए आप भी यहाँ पर इंटरव्यू दे रहे हैं क्योंकि हम आपसे जानना चाहते हैं कि आखिर वजह क्या थी आपके छोड़ने की, आपकी नाराजगी की, और पांच साल आपने कहा कि आपको काम नहीं करने दिया गया।
मैंने कहा ना कि मेरे
जी, मजबूरी मीडिया की कभी नहीं होती है, लेकिन
ये मैं बिल्कुल इस, लेकिन मैंने कहा ना कि मेरे नहीं, मीडिया की भी कई बार होती है। मैं मतलब आप तो क्योंकि रिपोर्टर हो, आप तो एंकर हो, इसलिए मैं आपकी देखो मैं मेरा भी जैसे आपका भी तजुर्बा, मुझे नहीं मालूम कितने साल का आपका तजुर्बा है आ, मीडिया का, लेकिन मैं मीडिया को उस ज़माने से मीडिया को जानता हूँ जब लोग हम खुद अपना समाचार खुद अपना बनाते थे और वो बाय बस से जो है रिस्केस भेजते थे और वही छप छप जाता था।
अगर हम किसी के पक्ष में बात दिखाते तो आज आपसे यहाँ पर हम वजह भी नहीं पूछते हरक सिंह रावत जी, लेकिन अब क्योंकि 2022 विधानसभा चुनाव सामने, ऐसे में क्या BJP में और भी असंतुष्ट नेता हैं?
और मेरी इतनी खूबी होती थी कि मैं जो हाँ मैं हाँ मैं तो इसलिए ये
जो आपके संपर्क में है?
देखिए, मैं किसी, मैं नहीं, मैं किसी से नहीं बात करना चाहता हूं, क्योंकि देखिए कांग्रेस में भी बहुत वहाँ प्रभावशाली लोग हैं, बहुत जिम्मेदार लोग हैं, इसलिए क्योंकि बहुत ज़्यादा बैग और बैगेज के साथ जाना वो भी चुनाव के समय में बहुत अच्छा नहीं है।
जी।
जनता आए, वोटर आए, यूथ आए, लेकिन ज़्यादा नेता नहीं आना चाहिए। मैं आपको बताऊँ, उससे फायदे की बजाय कई बार नुकसान होता है। अब वो दस दो चार पाँच महीने बाद पहले अगर कोई बहुत ज़्यादा लोग आते तो ज़्यादा फायदा होता। अब राजनीतिक दृष्टिकोण से इस समय बहुत ज़्यादा विधायकों का, बहुत ज़्यादा उनका आना उचित नहीं है, क्योंकि मैं जानता हूं कि भाजपा के जो विधायक इस समय अगर वो कांग्रेस भाजपा से नहीं चुनाव जीत सकते तो वो कल कांग्रेस से कैसे चुनाव जीत सकते हैं? क्योंकि अगर भाजपा उनके खिलाफ भी जो है बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो जिनके खिलाफ भी व्यक्तिगत रूप से भी जो है उनके
जी। हरक सिंह रावत जी, एक सवाल और आपसे यहाँ पर करना चाहूंगी। आपकी नाराजगी हमने देखी, ऐसा लग रहा है कि बहुत लंबे समय से आप नाराज चल रहे थे, तमाम बातें आपने की, लेकिन यहाँ पर अब विकल्प के तौर पर भविष्य में आप क्या देख रहे हैं?
जी हाँ बिल्कुल।
कोई और पार्टी ज्वाइन करेंगे या फिर खुद की अपनी पार्टी बनाएंगे अपने समर्थकों के साथ?
नहीं बिल्कुल, मैं मैं नहीं मैं मैं या तो ज्वाइन करूंगा, कांग्रेस ज्वाइन करूंगा, और या तो मैं फिर चाहे मुझे, लेकिन मैं कोई आ, मैं उत्तराखंड के हित में, उत्तराखंड के हित में जो अच्छा निर्णय हुआ वो करूंगा, लेकिन मैं किसी और पार्टी को नहीं ज्वाइन करूँ।
ठीक है। जी।
मैं उत्तराखंड राज्य के आंदोलन में उत्तरा अपनी पार्टी रा, गैर राजनीतिक संगठन बना चुका हूं, और मैंने जंतर मंतर पर छः साल 94 से लेकर 2000 राज्य बनने तक जो है धरना दिया। सबसे लंबा धरना राज्य के निर्माण को लेकर मेरे, जिसका मैं चीफ था, उत्तराखंड जनता मोर्चा। इसलिए मैं अब कोई सिर्फ मैं जो है अगर सम्मिलित हुआ तो कांग्रेस में हूँगा, नहीं तो मैं अपने हिसाब से राजनीति करूंगा, लेकिन किसी भी राजनीतिक दल में, दूसरे किसी राजनीतिक दल में सम्मिलित होने का कोई सवाल नहीं है।
जी, हरक सिंह रावत जी, यानी आपने साफ कर दिया है कि आप कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। ये तो आपने बहुत लंबे समय से मैं आपसे यही सवाल जानना चाह रही थी, इसका जवाब मुझे मिल गया है। लेकिन आपके क्या-क्या प्रस्ताव होंगे अगर आप कांग्रेस पार्टी में शामिल होते हैं तो क्या शर्तें आपकी होंगी?
कोई कोई प्रस्ताव नहीं होगा, कोई प्रस्ताव नहीं होगा। उत्तराखंड में कांग्रेस की सरकार लाना मेरा लक्ष्य होगा। कांग्रेस कल किसको मुख्यमंत्री बनाती, किसको क्या करती है, ये कांग्रेस का हाईकमान, कांग्रेस के विधायक तय करेंगे। मेरा सिर्फ एक मकसद होगा कि उत्तराखंड में कांग्रेस सरकार बने, उत्तराखंड में एक ऐसा सरकार आए जो उत्तराखंड के लोगों के लिए काम करे, उत्तराखंड के, वो मेरा लक्ष्य होगा।
जी।
और उस लक्ष्य के लिए मुझे अपनी कोई भी कुर्बानी देनी होगी। कांग्रेस कहे मुझे नहीं चुनाव लड़ना, मैं नहीं लड़ूंगा। कांग्रेस कहे कि नहीं, मैं सिर्फ काम करना चाहता हूं, मेरे अंदर काम करने की ललक है और वो मैं करूंगा।
जी, हरक सिंह रावत जी, बहुत शुक्रिया न्यूज़ 18 को अपना समय देने के लिए, और हम चाहेंगे कि उत्तराखंड के लोगों के प्रति आपकी जो तत्परता है वो आगे भी इसी तरीके।
नमस्कार, नमस्कार।